दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में आपको यूरिक एसिड के बारे में बताने वाला हूँ। आखिर ये यूरिक एसिड होता क्या है, ये शरीर में कैसे बढ़ता है और इसके क्या लक्षण होते हैं और शरीर में बढ़ी हुई इस यूरिक एसिड को कैसे कम कर सकते हैं। दोस्तों, यूरिक एसिड जो होता है ना, एक केमिकल पदार्थ है। शरीर में जब भी प्यूरिन पदार्थ टूटते हैं ना, तो यूरिक एसिड एक वेस्ट प्रोडक्ट के फॉर्म में बनता है और ये हमारे ब्लड से किडनीज फिल्टर करके हमारे यूरिन के थ्रू यूरिक एसिड को निकाल देती है। प्रॉब्लम तब आती है जब यूरिक एसिड का लेवल अपने नॉर्मल लेवल से ज्यादा हो जाता है। ये तब होता है या तो यूरिक एसिड का प्रोडक्शन शरीर में बढ़ जाए या फिर किडनी के रास्ते यूरिन के थ्रू यूरिक एसिड निकल रहा है वो कम हो जाए। दोनों स्थिति में यूरिक एसिड अपने नॉर्मल स्तर से बढ़ जाते हैं। पहले यूरिक एसिड उम्र बढ़ने के साथ बढ़ता था, लेकिन अब यह समस्या खराब लाइफस्टाइल की वजह से जवान लोगों में भी होने लगी है। तो सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तों यूरिक एसिड जमा होने के वजहों के बारे में। अगर आप पूरे दिन में पानी कम पियेंगे ना, तो मूत्र यानी यूरिन भी कम आएगा। और जैसे कि आपको पता है कि ये यूरिक एसिड मूत्र के द्वारा ही बाहर निकल सकता है, इसे निकलने का और कोई जरिया या फिर रास्ता नहीं है। यूरिन कम आने से वेस्ट प्रोडक्ट शरीर में जमा होकर शरीर के ज्वाइंट्स में जाकर जमा होने लगते हैं। इसके अलावा आप अपने डाइट में ऐसी चीजों को ले रहे हैं जिसमें प्यूरिन की मात्रा ज्यादा होती है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ने लगती है और ये यूरिक एसिड शरीर के गांठों में इकट्ठे होने लगते हैं। ये प्यूरिन आपको नॉनवेज में ज्यादा मिलता है, रेड मीट में ज्यादा मिलता है, फिश में मिलता है। इन नॉन वेजिटेरियन खानों में इसकी मात्रा सबसे ज्यादा होती है। इसके अलावा यूरिक एसिड कुछ सब्जियों में पाया जाता है, जैसे कि मशरूम में, पत्ता गोभी में, कुछ दालें हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं, इन सब में प्यूरिन बहुत अधिक मात्रा में होता है। वैसे तो यह एक प्रोटीन है, पर इसकी ज्यादा मात्रा होने के कारण ये शरीर में इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। या अगर आप ज्यादा मात्रा में चीनी का सेवन करते हैं ना, या लंबे समय से अल्कोहल यानी शराब पी रहे हैं, तो भी शरीर में यूरिक एसिड बढ़ता है। किडनियां अच्छे से काम नहीं कर रही हैं, वेस्ट प्रोडक्ट को छानकर शरीर से बाहर नहीं कर पा रही हैं, तो ऐसे में शरीर में यूरिक एसिड बढ़ने लगेगा, क्योंकि किडनी का काम ही होता है वेस्ट प्रोडक्ट को छानकर शरीर से बाहर करना। इसके अलावा शरीर में अगर आयरन की मात्रा ज्यादा हो जाए ना, तो भी यूरिक एसिड बढ़ जाता है। जिन व्यक्तियों को हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत रहती है, उनका यूरिक एसिड भी बढ़ सकता है। इसके अलावा थायराइड की मात्रा जिन व्यक्तियों में ज्यादा या फिर कम होती है, उनका यूरिक एसिड भी बढ़ सकता है। यूरिक एसिड बढ़ने का कारण एक मोटापा भी माना जाता है। तो ये सारे वजह हैं यूरिक एसिड बढ़ने के। दोस्तों, यूरिक एसिड एक तरह का गाउट अर्थराइटिस है, जो कि बहुत ही ज्यादा पेनफुल अर्थराइटिस होता है। इसका दर्द बहुत ही तकलीफदेह होता है। यह शरीर में अलग-अलग ज्वाइंट्स में होता है। शरीर में यूरिक एसिड के बढ़ने से ज्वाइंट्स में इकट्ठा होने लगते हैं, चुभन देते हैं और उंगलियां भी टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। यह छोटे-छोटे ज्वाइंट्स को ज्यादातर प्रभावित करता है।
अगर आप सुबह उठते ही पैरों की उंगलियों में या फिर हाथों की उंगलियों में या फिर घुटनों में अकड़न महसूस करते हैं तो आपको अपना यूरिक एसिड का जांच जरूर करवा लेना चाहिए। चलिए अब जानते हैं यूरिक एसिड को कम कैसे किया जा सकता है। दोस्तों, यूरिक एसिड को कम करने के लिए सबसे पहले आप पानी का इंटेक बढ़ा दीजिए। ऐसी चीजें खाइए जिसमें पानी की मात्रा ज्यादा हो। आप खीरे का जूस पी सकते हैं, है ना, वाटरमेलन जूस पी सकते हैं। इसके अलावा पेठे का जूस पी सकते हैं। पेठे के जूस पीने से दोस्तों आपका यूरिक एसिड बहुत ही तेजी से शरीर से फ्लश आउट हो जाता है, बाहर निकल आता है। सफेद पेठे का जूस आप लगातार अगर खाली पेट 20 से 25 दिनों तक पी लिए ना, आपका यूरिक एसिड नॉर्मल हो जाएगा। इसका इस्तेमाल करके जरूर देखिएगा। इसके साथ साथ आप ना एप्पल साइडर विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, यह शरीर में यूरिक एसिड को कम करने में बहुत हेल्प करता है, क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण बहुत ज्यादा मात्रा में मौजूद होते हैं। ये एसिड को घटाने का काम करती है। एप्पल साइडर विनेगर का काम है खून के पीएच लेवल को बढ़ाना और यूरिक एसिड को शरीर में से कम करना। तो आप रोजाना दो चम्मच सेब के सिरके को आधे गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर सुबह सुबह खाली पेट पिया करें, जिससे शरीर से यूरिक एसिड बाहर हो जाएगा। इसके अलावा यूरिक एसिड का आयुर्वेदिक इलाज है इलायची और सौंफ। आप क्या कीजिए, आधा लीटर पानी में एक चम्मच सौंफ डालकर गर्म कीजिए। इसके बाद इसमें दो इलायची कूट कर डाल दीजिए। इसे लगभग चार से पांच मिनट तक उबाल लीजिए। फिर छान कर इस पानी को पिएं। इसे रेगुलर पीने से आपका यूरिक एसिड नॉर्मल में आ जाएगा और अगर शरीर में मोटापा बढ़ा हुआ है, पेट से संबंधित कोई दिक्कत है तो वो भी आपकी ठीक हो जानी है। यूरिक एसिड में आप अलसी का सेवन जरूर किया करें। अलसी खाने से भी यूरिक एसिड कम हो जाता है। इसके लिए खाना खाने के आधे घंटे के बाद भुने हुए अलसी के बीज को आप चबाकर थोड़ी सी मिश्री के साथ खा सकते हैं। यह यूरिक एसिड का इलाज करता है। शरीर को हाइड्रेट रखकर भी आप यूरिक एसिड के स्तर को कम कर सकते हैं। शरीर में पानी का उचित स्तर यूरिक एसिड को बाहर निकालने के लिए जरूरी होता है। यानी जब भी आपको प्यास लगे ना तो पानी जरूर पीजिए। पानी की कमी शरीर में आपको नहीं होने देना है। इसके साथ साथ आप शराब अगर पीते हो तो शराब पीना कम कर दीजिए या फिर हो सके तो पूरी तरह से बंद कर दीजिए। चाय, कॉफी ना पिएं। चीनी, चावल, राजमा, मैदा, बीन्स को कुछ समय के लिए पूरी तरह से खाना बंद कर दीजिए। रेड मीट खाते हो, चिकन वगैरह खाते हो तो खाना बिल्कुल कुछ दिनों के लिए बंद कर दीजिए। हाई प्रोटीन वाली चीजें जो है ना आपको कम कर देना या फिर बिल्कुल भी नहीं खानी है। नाश्ते में ज्यादा से ज्यादा फाइबर का सेवन कीजिए। आप ओट्स खा सकते हैं या फिर रोजाना सुबह एक सेब खा सकते हैं। तो इस तरह से आप यूरिक एसिड का घर पर इलाज कर सकते हैं।